हेलो दोस्तों, नमस्कार। PRAKASH SIR HINDI पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, पिछली परीक्षा में पूछे गए हिंदी व्याकरण के प्रश्न व्याख्या सहित के चौदह वीडियो हमने पढ़े हैं। पंद्रह वीडियो पढ़ेंगे जिसमें हम संधि से संबंधित पूछे गए जो प्रश्न हैं उनका अध्ययन करेंगे। हिंदी व्याकरण के पिछली परीक्षा में पूछे गए दो तीन सौ पंद्रह प्रश्न का अध्ययन हमने किया है। तीन सौ सोलहवां प्रश्न है, अन्वेषण शब्द का संधि विच्छेद है। तो इसका सही विकल्प है बी, अनुधन एषण। अन्वेषण शब्द का संधि विच्छेद है अनुधन एषण। अन्वेषण में यण संधि होगी। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को संधि कहते हैं। संधि संस्कृत का शब्द है। संधि के तीन भेद हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। तो अन्वेषण में यण स्वर संधि है। अनुधन एषण दो वर्णों का यदि आपस में मेल होता है और उनमें कोई लेखन और उच्चारण की दृष्टि से विकार या परिवर्तन या बदलाव आता है तो उसे संधि कहते हैं। यदि दो वर्णों का मेल हो और उनमें किसी प्रकार से विकार ना हो, बदलाव ना हो, परिवर्तन ना हो तो उसे हम संधि न कहकर संयोग कहते हैं। संधि जो शब्द है ये संस्कृत भाषा का शब्द है। संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि। संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि, विसर्ग संधि। दो स्वरों के मेल से उत्पन्न विकार अथवा रूप परिवर्तन को स्वर संधि कहते हैं। इनके पांच भेद हैं, दीर्घ संधि, गुण संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। यदि दो स्वरों का आपस में मेल हो और उनमें कोई विकार हो, परिवर्तन हो, बदलाव हो, रूप में परिवर्तन आ जाए तो उसे स्वर संधि कहते हैं। और स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, दीर्घ संधि, गुण स्वर संधि, वृद्धि स्वर संधि, यण स्वर संधि, अयादि स्वर संधि। यण संधि जो कि अन्वेषण शब्द में है, अनुधन एषण यण स्वर संधि है। तो यण स्वर संधि यदि ई, ई, उ, उ और री के बाद कोई भिन्न स्वर आए तो ई, ई का ये बन जाता है, उ, उ का वे बन जाता है और री का रे बन जाता है, जिनके नीचे हलंत का प्रयोग किया जाता है। यदि ई, ई के बाद में कोई भिन्न स्वर आ जाए तो ये बन जाता है, उ, उ के बाद में यदि कोई भिन्न स्वर आ जाए तो उ, उ का वे बन जाता है और री के बाद में कोई भिन्न स्वर आ जाए तो री का रे बन जाता है। जैसे कि उदाहरण से हम पढ़ते हैं, ई के बाद में यदि आ आ गया, ई के बाद में यदि आ आ गया तो ई का तो बन जाएगा ये और आ का मात्रा का प्रयोग होगा। जैसे अतिधन आवश्यक, छोटी ई है आगे आ स्वर है तो यहाँ पर बन गया ये और स्वर का प्रयोग कर दिया गया या। जिस वर्ण के छोटी का प्रयोग किया गया है वह स्वर रहित हो जाता है। जैसे ती है, ई निकाला तो स्वर रहित हो गया। अतिधन आवश्यक, अत्यावश्यक, उदन ए, अनुदन एषण, अन्वेषण, ईदन ए, यदि धन अपि, यद्यपि। तीन सौ सत्रहवां प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों का सही संधि वाला विकल्प पहचानिए। परमधन ओज तो बनेगा परमौज, ए विकल्प इसमें सही है, परमौज। परमधन ओज शब्द का संधि परमौज होगा। परमधन ओज में वृद्धि संधि है, वृद्धि स्वर स्वर संधि है। जब ए अथवा आ के बाद ए या ए आए तब दोनों के स्थान पर आई, और जब ओ अथवा आओ आए तब दोनों के स्थान पर आओ हो जाता है। परमधन ओज परमौज में वृद्धि स्वर संधि है। वृद्धि स्वर संधि में ए आ के बाद में यदि ए आई आ जाता है तो दोनों वर्ण मिलकर के आई में बदल जाते हैं, और यदि ए आ के बाद में ओ आओ आता है तो दोनों मिलकर के आओ में बदल जाते हैं। जैसे तत्तर धन एव तत्रैव, यहाँ पर तत्तर त्रय में ए वर्ण है और ए, ए और ए मिलकर के ए बन गए। सर्वदा धन एव सर्वदैव, आ और ए मिलकर के आई बन गया। महाधन औदार्य महोदार्य, महाहा में आ वर्ण है और आगे आओ वर्ण है, आ और आओ मिलकर के दोनों आओ के रूप में बदल गए हैं, जिसकी मात्रा का प्रयोग महोदार्य में किया गया है। तीन सौ अट्ठारहवां प्रश्न है, मतक्के में कौन सी संधि है? तो सही विकल्प है बी, वृद्धि स्वर संधि है। मतक्के में वृद्धि संधि है। मतदन एके मतक्के, यहाँ पर ते में ए स्वर है, आई, यहाँ पर आई ए और ए, ए और आई मिलकर के आई वृद्धि स्वर संधि बनी है। दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को संधि कहते हैं, वृद्धि संधि।
यदि ए आ के बाद में ए आई आ जाता है तो दोनों मिलकर के आई में बदल जाते हैं, और यदि ए आ के बाद में ओ आओ आता है तो दोनों मिलकर के आओ में बदल जाते हैं। जैसे एक धन एक, एक सदाधन एव सदैव, परमधन ओजस्वी परमोत्सवी, महाधन औस्त महाौस्त। तो इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि वर्ध स्वर संधि में, वृद्धि स्वर संधि में यदि ए आ के बाद में ए आई आता है तो आई में बदल जाता है, और यदि ए आ के बाद में ओ आओ आता है तो आओ में बदल जाता है। तीन सौ उन्नीसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से अयादि संधि का उदाहरण कौन सा नहीं है? तो सही विकल्प होगा डी, वागीश में अयादि स्वर संधि नहीं है। वागीश अयादि संधि का उदाहरण नहीं है, बल्कि ये व्यंजन संधि का उदाहरण है। जब ए आई ओ औ के साथ कोई अन्य स्वर हो तो ए का आई, आई का आई, ओ का औ और औ का आओ बन जाता है, तो वहां पर अयादि स्वर संधि होती है। यदि किसी भी शब्द के अंतिम वर्ण में ए आई ओ औ आ जाता है और उसके अगले वर्ण के प्रारंभ में इनसे भिन्न कोई भी स्वर आ जाता है तो ए का तो बन जाता है, ए का तो बन जाता है आई, आई का बन जाता है आई, आ का प्रयोग हो गया, ओ का बन जाता है औ और औ का बन जाता है आओ, जो कि औ और आओ में आ स्वर का फर्क है। जैसे नय धन अक नायक, तो यहाँ पर आई के बाद में ए स्वर आया है, तो इन दोनों का ये दोनों वर्ण मिलकर के आई में बदल गए हैं। नवदन नवदन एक नाविक, आओ के बाद में ई स्वर है, नव में आओ स्वर है, एक में ई स्वर है, आओ के बाद में ई स्वर आया है तो दोनों मिलकर के आओ में बदल गए हैं। भोधन अन भवन, भो में ओ स्वर है, अन में ए स्वर है, ओ और ए दोनों स्वर मिलकर के आओ में बदल गए हैं। पो धन इतर पवित्र, पो में ओ स्वर है और आगे इतर में ई स्वर है, ओ और ई दोनों स्वर मिलकर के आओ में बदल गए हैं, तो पोधन इतर से पवित्र शब्द बन गया। तीन सौ बीसवां प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्द का सही संधि विच्छेद वाला विकल्प पहचाने। सही संधि विच्छेद किस विकल्प में है? तो सही है डी में, स्वर्ग धन आरोहण। स्वर्गारोहण शब्द में संधि विच्छेद वाला विकल्प स्वर्ग धन आरोहण है। स्वर्गारोहण में दीर्घ स्वर संधि है।
दीर्घ स्वर संधि है। दीर्घ संधि, यदि प्रथम शब्द के अंत में ह्रस्व या दीर्घ ए ई उ री में से कोई एक वर्ण हो और द्वितीय शब्द के आदि में उसी का समान वर्ण हो तो दोनों के स्थान पर एक दीर्घ हो जाता है। दीर्घ स्वर संधि में क्या होता है कि यदि पहले शब्द के अंतिम वर्ण में ए ई उ तीनों में से कोई एक हो और दूसरे शब्द के पहले वर्ण में ए ई उ चाहे ह्रस्व हो चाहे दीर्घ हो यदि आते हैं तो दोनों वर्ण मिलकर के आगे अपने दीर्घ रूप में बदल जाते हैं, जैसे आ या ई या उ में बदल जाते हैं। जैसे कि गिरिधन इंदर तो बन गया गिरिंदर, यहाँ पर छोटी ई पहले है छोटी ई बाद में है, दोनों मिलकर के बड़ी ई में बदल गए हैं तो दीर्घ स्वर संधि है। रामधन आधार रामाधार, ए और आ मिलकर के आ में बदल गए हैं। निश्चय शब्द में कौन सी संधि है? तो निश्चय शब्द में संधि है डी विसर्ग संधि। निश्चय में विसर्ग संधि है, इसका संधि विच्छेद होगा नि है धन चय, निश्चय। तो यहाँ पर विसर्ग के बाद में चय आने से स बना है, यानी विसर्ग के बाद में यदि चय आ जाता है तो विसर्ग का स बन जाता है, जिसके नीचे हलंत का प्रयोग किया जाता है। विसर्ग संधि, विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन के मेल से जो विकार होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। विसर्ग के बाद में यदि स्वर आ जाए या व्यंजन आ जाए और उनका मेल हो तो वहां पर विकार आने से, परिवर्तन आने से विसर्ग संधि बनती है, उसे विसर्ग संधि कहते हैं। यदि विसर्ग के बाद च या छ हो तो विसर्ग का स, ट ठ हो तो षटकोण और त थ हो तो स्लेट बन जाता है। यानी विसर्ग संधि का एक नियम है कि यदि विसर्ग के बाद में च या छ आ गया, विसर्ग के बाद में च या छ आ जाता है तो विसर्ग का सलगम वाला स बन जाता है। विसर्ग के बाद में यदि ट या फिर ठ आ जाता है तो षटकोण वाला बन जाता है विसर्ग का। विसर्ग के बाद में यदि त थ आ जाता है तो विसर्ग का स स्लेट बन जाता है। जैसे कि निहेदन छल, तो विसर्ग के बाद में यहाँ पर छ आया है तो विसर्ग का यहाँ पर छ के अनुसार स सलगम वाला सलीपा वाला स बन गया, तो शब्द बना है निश्चल।
तीन सौ बाईसवां प्रश्न है, यशोदा शब्द में कौन सी संधि है? तो सही विकल्प है ए, विसर्ग संधि। यशोदा में विसर्ग संधि है, इसका संधि विच्छेद यशय धन दा यशोदा होगा। विसर्ग तथा व्यंजन या स्वर के परस्पर मेल से जो विकार उत्पन्न होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। विसर्ग के बाद में स्वर या व्यंजन का मेल होता है तो विसर्ग संधि कहते हैं। यदि प्रथम शब्द के अंत में अस्वर के बाद विसर्ग आए तथा दूसरे पद के प्रारंभ में किसी वर्ग का तीसरा, तृतीय, चतुर्थ या पंचम वर्ण आए या य, र, ल व ह रहे तो विसर्ग के स्थान पर उ हो जाता है और यह उ पूर्ववर्ती ऐसे मिलकर गुण संधि द्वारा ओ हो जाता है, ओ बन जाता है। जैसे सरहदन वर तो बन गया सरोवर। यानी कि पहले शब्द में विसर्ग के पहले स्वर हो और वो भी अस्वर हो, यानी प्रथम शब्द के प्रथम शब्द के अंत में अस्वर हो और अस्वर के बाद में विसर्ग हो और उसके बाद में यदि किसी भी वर्ग का तीसरा वर्ण, चौथा वर्ण, पांचवा वर्ण या फिर यह, र, ल व है आ जाए तो विसर्ग वहां पर उ में बदल जाता है और उ अपने जो पहले अस्वर है उस उ और अस्वर दोनों मिलकर के ओ में बदल जाते हैं। जैसे सरहदन वर, तो यहाँ पर विसर्ग के पहले रे में अस्वर है तो ए का तो क्या बनेगा, ए का तो बन जाएगा यहाँ पर उ, उसके बाद में व, इसके बाद में क्या है? व, यानी व के पहले यहाँ पर विसर्ग और विसर्ग से पहले रे, रे में है अस्वर, तो रे में जो अस्वर है, रे में तो है अस्वर और विसर्ग का बन जाएगा उ, तो ए और उ मिलकर के ओ में बदल जाते हैं। तीन सौ तेईसवां प्रश्न है, गुरुवे शब्द का सही संधि विच्छेद होगा तो डी विकल्प सही है गुरुधन ये। गुरुवे शब्द का सही संधि विच्छेद होगा गुरुधन ये। गुरुवे शब्द का संधि विच्छेद गुरुधन ए होता है, ये अयादि संधि का उदाहरण है। ए आई ओ औ के बाद कोई असवर्ण स्वर आता है तो इनके स्थान पर क्रमशः ए के स्थान पर आई, आई के स्थान पर आई, ओ के स्थान पर औ और औ के स्थान पर आव हो जाता है। इसी क्रम में इस संधि में गुरुधन ए से ओ धन ए से बन गया अवे, तो नया शब्द बन गया गुरुवे। अयादि स्वर संधि में यदि ए आई ओ औ से भिन्न कोई भी स्वर आ जाता है तो ए का आई, आई का आई, ओ का औ और औ का आओ बन जाता है।
तीन सौ चौबीसवां प्रश्न है, शयन शयन में संधि है, ए अयादि स्वर संधि। शयन में अयादि स्वर संधि है, शयन का संधि विच्छेद होगा से धन अन। ए आई ओ औ के बाद किसी भी स्वर के होने पर यदि ए आई ओ औ के बाद में इनसे कोई भिन्न स्वर आ जाता है तो ए का आई बन जाता है, आई का आई बन जाता है, ओ का औ बन जाता है, औ का औ बन जाता है। इसे ही अयादि स्वर संधि कहते हैं। जैसे पोदन अन पवन, नेदन अन नयन और नावदन इक नाविक। तीन सौ पच्चीसवां प्रश्न है, दिए गए शब्दों का सही संधि वाला विकल्प पहचानिए। तत्धन टीका, तो सही है बी तट टीका। तत्धन टीका तट टीका। तत्धन टीका का संधि है तट टीका। यदि तय या द के बाद में ट या ठ आ जाता है तो तय या द के स्थान पर ट हो जाता है। तो हमने यहाँ पर एक नियम पढ़ा है कि यदि पहले शब्द के अंतिम वर्ण में हलंत वाला तय या द आ जाता है और उसके बाद में जो शब्द है उसका पहला वर्ण यदि ट या ठ है तो इस ट और ठ के प्रभाव से त या द दोनों ट में बदल जाते हैं। जैसे सतधन टीका, इस ट के प्रभाव से त ट में बदल गया सटीका। वरहित धन टीका, इस ट के प्रभाव से जो तय है ये ट में बदल गया वह टीका। अगला तीन सौ छब्बीसवां प्रश्न पढ़ते हैं। दिए गए नीचे दिए गए शब्दों का सही संधि वाला विकल्प पहचानिए। धर्म धन अर्थ, तो सही शब्द बनेगा धर्मार्थ। धर्म धन अर्थ का सही संधि है धर्मार्थ होगा। दीर्घ स्वर संधि का ये उदाहरण है। दीर्घ संधि में ए ई उ री के पश्चात यदि ए आ ई ई उ ऊ स्वर आए तो दोनों को मिलाकर दीर्घ आ ई उ और री बन जाता है। दीर्घ स्वर संधि में यदि ह्रस्व और दीर्घ ए आ ए ई उ के बाद में ह्रस्व या दीर्घ ए ई उ आ जाता है तो अपने दीर्घ रूप में बदल जाते हैं, यानी आ ई और उ में बदल जाते हैं। तीन सौ सैंतीसवां प्रश्न है, सही संधि विच्छेद वाला विकल्प कौन सा है? संलग्न। संधि विच्छेद वाला पूछा है, संधि शब्द है संलग्न, विच्छेद पूछ रहा है तो सही है डी समधन लगन। संलग्न का सही संधि विच्छेद होगा समधन लगन, जो कि व्यंजन संधि का उदाहरण है। यहाँ पर जो मैं है हलंत वाला, इसका अनुस्वार बन रहा है, हलंत वाले मैं का अनुस्वार बन रहा है, जिसका हम स से ऊपर बिंदी के रूप में प्रयोग करते हैं।
संधि विच्छेद कीजिए। उच्छिष्ट का सही है सी विकल्प। उच्छिष्ट उतधन शिष्ट। उच्छिष्ट का सही संधि विच्छेद होगा उतधन शिष्ट। ये व्यंजन संधि का उदाहरण है। यहाँ पर सहस्लिपा के प्रभाव से जो तय है इसका चय बन गया है, तो व्यंजन संधि है। नीचे दिए गए शब्दों का संधि वाला विकल्प पहचाने। महाधन ऊर्मी, तो सही है बी महोर्मी। महाधन ऊर्मी का सही संधि वाले विकल्प महोर्मी होगा और यहाँ पर गुण स्वर संधि है। तीन सौ तीसवां प्रश्न है, भानुधन उदय, तो सही होगा इसका ए भानुदय। दीर्घ स्वर संधि है भानुधन उदय, भानुदय। भानुधन उदय का सही संधि है भानुदय, या दीर्घ स्वर संधि है। दीर्घ स्वर संधि में दो सवर्ण स्वर मिलकर दीर्घ हो जाते हैं, ए ए आ बन जाता है, ई ई ई में बदल जाते हैं। तीन सौ इकतीसवां प्रश्न है, उद्धरण का विच्छेद होगा, तो उद्धरण का संधि विच्छेद होगा डी उतधन हरण। उद्धरण का संधि विच्छेद होगा उतधन हरण। इस संधि के बनने का नियम है तय के बाद में हलंत वाले तय के बाद में यदि है है तो हलंत वाले तय का तो बन जाता है द और है का बन जाता है ध। यदि हलंत वाले तय के बाद में है वर्ण है तो इस तय का तो बन जाता है हलंत वाला द और इस, इस है का बन जाता है ध। यदि तय के बाद है आता है तो तय अपने ही वर्ग चौथा वर्ण में द में बदल जाता है और है अपने पूर्व वाले वर्ण का तीसरा वर्ण हो जाता है। तीन सौ बत्तीसवां प्रश्न है, दो निकटवर्ती वर्णों के परस्पर मेल से जो परिवर्तन होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे संधि कहते हैं। यदि दो निकटवर्ती वर्ण आपस में मिलें और उनमें कोई परिवर्तन हो जाए तो उसे संधि कहते हैं। दो निकटवर्ती वर्णों के मेल से जो परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। तीन सौ तैंतीसवां प्रश्न है कि जब संधि करते समय विसर्ग के बाद स्वर या व्यंजन वर्ण के आने से जो विकार उत्पन्न होता है उसे क्या कहते हैं? तो उसे विसर्ग संधि कहते हैं। यदि विसर्ग के बाद में स्वर या व्यंजन आ जाए तो वहां पर जो विकार उत्पन्न होगा उसे विसर्ग संधि कहेंगे। जैसे मनय धन रथ मनोरथ, पय धन दय पयोत, यशय धन दरा यशोधरा। विसर्ग के बाद में स्वर व्यंजन आने से विसर्ग संधि होती है।
संधि विच्छेद कीजिए। मुनीस, सही विकल्प है बी, मुनि धन ईश। मुनीस का सही संधि विच्छेद होगा मुनि धन ईश। ये दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है। ह्रस्व या दीर्घ ए ई उ के बाद में यदि ह्रस्व या दीर्घ ए ई उ आ जाते हैं तो अपने ही दोनों मिलकर के अपने ही दीर्घ रूप आ ई और उ में बदल जाते हैं। दीर्घ स्वर संधि में ह्रस्व दीर्घ ए ई उ के बाद में यदि ह्रस्व दीर्घ ए ई उ आ जाता है तो अपने दीर्घ रूप आ ई उ में बदल जाते हैं। तीन सौ पंद्रहवां प्रश्न है, नरदन ईश का संधि होगा तो सही है डी, नरदन ईश नरेश। नरदन ईश का सही संधि होगा नरेश। यह गुण स्वर संधि का उदाहरण है। ये सभी गुण स्वर संधि के उदाहरण है, जैसे महेंद्र, महाधन इंदर, महेश, महाधन ईश, ज्ञानोपदेश, ज्ञानधन उपदेश, महोत्सव, महाधन उत्सव, महोर्मी और जलोर्मी आदि सभी ये गुण स्वर संधि के उदाहरण हैं। तीन सौ छत्तीसवां प्रश्न है, चतुष्पाद। चतुष्पाद शब्द है जिसका संधि विच्छेद क्या होगा तो सही है डी, चतुहदन पाद। चतुष्पाद का संधि विच्छेद होगा चतुहदन पाद। ये विसर्ग संधि का एक उदाहरण है। चतुष्पाद का विच्छेद होगा चतुहदन पाद, तो विसर्ग का यहाँ पर प के प्रभाव से षटकोण का स बन गया है।